हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर Engineering Mathematics बीएससी स्टूडेंट। आज मैं एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाला हूं Conic Section का, और आज पहली क्लास के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि Conic Section का कंसेप्ट होता क्या है और हम कैसे पता करेंगे कि हमारे पास अगर कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी है तो वो लाइक एक पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट कर रही है या फिर सर्कल को रिप्रेजेंट कर रही है या फिर hyperbola, parabola, rectangular hyperbola, ellipse, तो ये सब मैं बताने वाला हूँ। प्लस जो भी हमारे पास Conic Section के जो कंसेप्ट होते हैं उसमें हमारे पास असेम्प्टोट का कंसेप्ट भी आता है, तो असेम्प्टोट हम कैसे निकालते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो जितने भी हमारे पास Conic Sections होते हैं उनका सेंटर हम कैसे निकालते हैं और उसके सेंटर को हम कैसे शिफ्ट करते हैं ये सब मैं बताने वाला हूं। तो सुन देखिए, तो सुन देखिए सबसे पहले Conic Section के बारे में बात करेंगे। तो अगर हम यहाँ पे एक डबल टेप कॉन लें और उस डबल टेप कॉन को अगर एक प्लेन से कट करते हैं और सीधा सीधा कट करते हैं तो यहाँ पे जो शेप बनता है, अगर आप देखेंगे ये वाला शेप, तो सुन this shape is known as a circle, है ना। तो when a circular cone is cut by a plane in various way, then the section obtained is called a conic section. तो जो भी हमारे पास सेक्शन बनता है वो हमारे पास क्या होता है, Conic Section होता है। तो ये हमारे पास सर्कल होगा। अगर मैं थोड़ा सा पर्टिकुलर एंगल पे इसको ऐसे करके काटता हूं तो यहाँ पे जो हमारे पास शेप बनता है this is known as a ellipse. ये हमारे पास क्या होता है, सुन, एलिप्स होता है। अगर यहाँ पे इसको हम थोड़ा सा इस तरह से कट करें, लाइक ऐसा कट करें यहाँ पे कि एक साइड बाहर जाए, तो उस वाले केस में आप ऐसा समझ लीजिए यूं कट करें इसको, तो यार ये जो हमारे पास शेप बनता है this shape is known as a parabola, है ना। और अगर हम इसको इस तरह से कट करें कि जो इधर भी कट हो जाए और यहां पे भी कट हो जाए, तो यार ये जो हमारे पास शेप बनता है this shape is known as a rectangular hyperbola. तो यार ये सब कंसेप्ट जो होते हैं, और अल्टीमेटली Conic Section का मतलब ही यहाँ पे ये होता है कि एक डबल टेप कॉन को अगर एक प्लेन से कट किया जाए अलग अलग एंगल पे, तो जो शेप बनता है वो हमारे पास क्या कहलाता है, Conic Section होता है। और वो सर्कल भी हो सकता है, एलिप्स भी हो सकता है, parabola भी हो सकता है और हाइपरबोला भी हो सकता है, राइट। अब हम एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन से समझ, समझने की कोशिश करेंगे कि कब हमारे पास वो सर्कल होगा, कब इलिप्स होगा, कब हाइपरबोला होगा, कब parabola होगा, या फिर कब हमारे पास पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन होगा। स्टूडेंट यहाँ पे पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन का कंसेप्ट भी आता है। सो हम बात करेंगे कि जो Conic Section होता है उसकी जनरल इक्वेशन क्या होती है। तो सुन, जनरल इक्वेशन हमारे पास होती है a x square plus two h x y plus b y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero. तो हम यहाँ पे जो भी हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी है, इस इक्वेशन से हम ये पता लगा सकते हैं, इसके नेचर को पता लगा सकते हैं कि किसको रिप्रेजेंट कर रही है। तो सुनो, हमारे पास ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी है तो इसको हम कैसे करेंगे, तो मैं आपको एक ट्रिक समझाता हूं, इस ट्रिक से आप बहुत इजीली इसको कर सकते हैं, राइट। इसमें ट्रिक ये है कि जहां पर भी ये टू डिग्री, ये टू डिग्री, ये टू डिग्री, जहां पे नहीं है वहां पर जेड जेड रिप्रेजेंट कर दो, ठीक है ना, ज्यादा अच्छा रहेगा। क्लियर है, ऐसा लिख दो आप। तो सुन, ऐसा लिखने से क्या होगा कि यहाँ पे जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है वो यहाँ आएगा, वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट है वो यहाँ आएगा, जेड स्क्वायर का कोफिशिएंट है वो यहाँ आएगा, राइट। अब एक्स वाई, एक्स, एक्स को वन लो, वाई को टू लो, तो वन टू, और इसका कोफिशिएंट टू एच है तो उसका आधा, तो उसका आधा यहाँ पे आएगा। ये देखो one two one two number का एलिमेंट होता है, टू वन नंबर का एलिमेंट होता है, राइट। इसी टाइप से एक्स जेड, एक्स जेड का मतलब होता है वन थ्री, तो वन थ्री का जो कोफिशिएंट है वो टू जी है, तो वन थ्री हमारे पास ये होता है और थ्री वन ये होता है, तो उसको आधा आधा यहाँ लिख लेंगे। इसी टाइप से ये आएगा हमारे पास टू थ्री, तो इसका कोफिशिएंट हमारे पास टू एफ होता है, तो टू थ्री नंबर का एलिमेंट ये होता है हमारे पास और ये हमारे पास थ्री टू होता है, तो इसका आधा करके हम यहाँ लिख देंगे। तो इस तरह से हम बहुत इजीली इसको बना सकते हैं और याद कर सकते हैं। याद रखने का सबसे अच्छा तरीका होता है। और इसमें इसका जो डिटर्मिनेंट होता है उसको हम निकाल के देखते हैं। इसके डिटर्मिनेंट की वैल्यू हमारे पास जब निकाल हो गया तो ये आएगा A B C plus two F G H minus A F square minus B G square minus C H square. Then उसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसका डिटर्मिनेंट हमने निकाल दिया। फिर यहाँ पे ये कंडीशंस होती है, अगर डिटर्मिनेंट हमारे पास जीरो है तो उस वाले केस में ये हमारे पास एक पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है। अब यहाँ पे एच स्क्वायर और ए बी, इसमें जो ए और बी होता है वो एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है और जो एच होता है वो एक्स वाई का कोफिशिएंट होता है। तो इन दोनों में जो रिलेशन होता है उसमें हमारे पास यहाँ काम चलता है। तो अगर डिटर्मिनेंट जीरो है और H square is not equal to A B तो ये एक टू स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है। अगर हमारे पास डिटर्मिनेंट जीरो और एच स्क्वायर बराबर ए बी है तो ये टू पैरेलल स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है। अगर हमारे पास डिटर्मिनेंट जीरो और एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट को जोड़ने पर जीरो आ रहा है तो ये हमारे पास टू परपेंडिकुलर स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है। अब ये तो बात हो गई इसकी। अब जब डिटर्मिनेंट जीरो नहीं हो तो उस वाले केस में वो सर्कल भी रिप्रेजेंट कर सकता है, parabola भी कर सकता है, एलिप्स भी कर सकता है, हाइपरबोला भी कर सकता है और रेक्टेंगुलर हाइपरबोला भी कर सकता है। तो यहाँ पे ये एच और ए बी के रिलेशन के हिसाब से ये हम देखते हैं। तो इसमें अगर determinant not equal to zero है और उसके एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट सेम है और एच की वैल्यू जीरो, मतलब उसमें एक्स वाई की टर्म नहीं आ रही, तो वो हमारे पास सर्कल को रिप्रेजेंट करेगा। अगर हमारे पास डिटर्मिनेंट नॉन जीरो है और एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट का प्रोडक्ट अगर एक्स वाई के कोफिशिएंट के प्रोडक्ट के स्क्वायर के बराबर आता है तो वो parabola को रिप्रेजेंट करता है। या हम इसको लिख सकते हैं H square is equal to A B. अगर determinant not equal to zero और H square less than A B आता है तो वो एलिप्स को रिप्रेजेंट करता है। अगर ग्रेटर देन ए बी आता है तो वो हाइपरबोला को रिप्रेजेंट करता है। पर अगर ग्रेटर देन ए बी के साथ ए प्लस बी अगर जीरो बराबर आ रहा है तो वो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला को क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है। तो इस तरह से हम इसको बहुत इजीली समझ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, एक क्वेश्चन लेता हूं और उस क्वेश्चन के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करता हूं। मान लीजिए हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी है ये, और आपको ये पता लगाना कि यार ये किसको रिप्रेजेंट कर रही है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे क्या करिए, इसके मैट्रिक्स बना दीजिए। मैंने आपको बोला था जब भी ऐसा आता है तो ये एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट यहाँ लिखिए, वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ लिखिए और कांस्टेंट जो होता है उसको यहाँ लिख दीजिए। इसमें एक्स वाई, तो ऑब्वियसली ये हमारे पास वन टू टाइप का होगा तो इसका आधा यहाँ पे हो जाएगा, ये फोर फोर, राइट। अब मैंने आपको बोला था जब भी ऐसा होता है तो इसको जेड ले लो, है ना। तो एक्स जेड मतलब वन थ्री टाइप का आ रहा है और वन थ्री मतलब ये यहाँ आएगा और इसका आधा ले लो यहाँ पे वन थ्री और थ्री वन यहाँ आ जाएगा। इसी टाइप से इसको जेड ले लो तो ये हमारे पास हो जाएगा टू थ्री और टू थ्री मतलब ये ये वाला टाइप का एलिमेंट आएगा और इसका आधा और इसका आधा यहाँ ले लो, ये हमारे पास डिटर्मिनेंट आ जाएगा, राइट। अब हम क्या करो, इसके डिटर्मिनेंट की वैल्यू निकालो। डिटर्मिनेंट वैल्यू निकालने के लिए मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक बताई थी, अगर आपको याद हो तो ये दोनों को उठा के यहाँ लिखिए, है ना, और ये दोनों को उठा के यहाँ लिखिए। अगर आपने इसकी शॉर्ट ट्रिक नहीं देखी तो आप आई पे जाके देख सकते हैं। इसमें फिर हम यहाँ पे ये ये एंड ये लिखेंगे तो आप देख रहे हो हमारे पास बारह दूना चौबीस एंड ये आएगा नौ दूना अठारह एंड then ये आएगा छः चौका चौबीस एंड यहाँ पे माइनस इसको लेंगे हम लोग यहाँ पे तो ये आएगा सोलह तीन अड़तालीस फोर्टी एट एंड ये आएगा हमारे पास ट्वेंटी सेवन एंड then ये आएगा हमारे पास एट, राइट। इस तरह से हम निकालेंगे इसको। तो आप देख रहे हो सुनिए 48 से 48 तो कैंसिल हो जाएगा, 18 से हो तो माइनस नौ, माइनस नौ और माइनस नौ, आठ और आठ सोलह और एक सत्रह, तो माइनस का सेवनटीन आ रहा है। मतलब इसका डिटर्मिनेंट हमारे पास नॉट इक्वल टू जीरो आ रहा है। फिर हम यहाँ देखते हैं एच स्क्वायर और ए बी के बीच में क्या संबंध है। तो इसमें एच जो होता है वो ये होता है हमारे पास, मतलब एच ये नहीं होता एक्चुअली, ये टू एच होता है, तो एच की वैल्यू हमारे पास फोर हो जाएगी। इसमें फोर को हम क्या करेंगे यहाँ पे स्क्वायर करेंगे तो आप देख रहे हो सिक्सटीन आ रहा है। अब ये एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर ये हमारे पास ए बी होता है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो यार ये सिक्स आ रहा, तो आप देख रहे हो एच स्क्वायर ए बी से क्या आ रहा है, ग्रेटर देन आ रहा है। सो सुन ये हाइपरबोला को रिप्रेजेंट करता है। अगर यहाँ पे ए प्लस बी जीरो हो जाता, मान लीजिए यहाँ थ्री की जगह माइनस टू हो जाता, तो उस वाले केस में ये क्या होता है कि H square greater than A B है और ए प्लस बी जीरो आ जाता, तो उस वाले केस में रेक्टेंगुलर हाइपरबोला को रिप्रेजेंट करता है। खैर यहाँ पे ये हाइपरबोला को रिप्रेजेंट करेगा। आगे बढ़ते हैं सुन, तो सुन बात करेंगे असिम्प्टोट के बारे में। तो जो भी हमारे पास Conic Section होता है उस Conic Section में जो क्लोज्ड कर्व होते हैं उसकी असिम्प्टोट एग्जिस्ट नहीं करती। जैसे कि हमारे पास सर्कल है तो सर्कल की और इलिप्स की इसकी असिम्प्टोट एग्जिस्ट नहीं करती। बाकी जितने भी हमारे पास कॉनिक्स होते हैं उनकी असिम्प्टोट एग्जिस्ट करती है। तो उसकी असिम्प्टोट की इक्वेशन कैसे निकालते हैं, तो बहुत सिंपल है। जो भी हमारे पास इक्वेशन दे रखी है किसी भी कॉनिक की, उसमें क्या करो स्टूडेंट, इस कांस्टेंट के अंदर इसको और ऐड कर दो आप, राइट, है ना। मतलब ये इक्वेशन तो है ही हमारे पास, अगर इसके अंदर आप इसको मतलब माइनस कर देंगे, I am sorry, इसको माइनस कर देंगे या इसको बराबर इसके कर दो, राइट, तो यार ये जो हमारे पास इक्वेशन आती है, this equation is asymptote of this conic, right. कुछ नहीं करना, मैं फिर से बता दूं, डिक्टो इक्वेशन लिखे यहाँ पे, बस माइनस का क्या हो जाएगा, determinant upon A B minus H square हो जाएगा, राइट। तो ये मैं आपको एक एग्जांपल देख के समझाना चाहता हूँ। इसमें मान लीजिए हमारे पास ये कोई आ, दे रखा है कॉनिक, राइट, और आपको ये पता लगाना है इक्वेशन से आपको ये पता लगाना है कि इसके असिम्प्टोट की इक्वेशन क्या होगी। तो इसमें बहुत सिंपल सी बात है, मैंने आपको बताया था। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका डिटरमिनेंट निकालेंगे। तो मैं आपको बताता डिटरमिनेंट क्या आएगा। सुनिए यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट माइनस टू आएगा, वाई का कोफिशिएंट लेंगे और सुन कांस्टेंट यहाँ आ जाएगा। फिर मैंने बोला था यहाँ पे एक्स स्क्वायर, तो इसमें एक्स वाई का कोफिशिएंट माइनस वन आ रहा है, उसका आधा लेंगे यहाँ पे, तो ये माइनस का वन बाई टू और ये माइनस का वन बाई टू हो जाएगा। फिर हम इसको ले लेंगे वाई जेड, तो हम वाई जेड का मतलब होता है टू थ्री, है ना, और टू थ्री मतलब ये हमारे पास क्या आ रहा है टू थ्री और थ्री टू, तो इसमें ये फाइव बाई टू आ रहा है, तो आई थिंक ये आएगा माइनस का फाइव बाई टू और ये माइनस का फाइव बाई टू आएगा। इसमें ये जेड एक्स जेड ले लेंगे तो ये वन थ्री टाइप का आ रहा है और वन थ्री मतलब ये आएगा और इसका आधा लेंगे तो ये वन बाई टू आएगा और ये वन बाई टू आएगा। अब इसका हम डिटर्मिनेंट निकाल लेंगे, राइट। इसका जो डिटर्मिनेंट की वैल्यू आएगी आप जब सॉल्व करेंगे तो उसमें मैं सीधा बता रहा हूँ, यहाँ पे इसकी वैल्यू सॉल्व करेंगे तो ये ट्वेंटी सेवन इसका डिटर्मिनेंट आएगा। अब डिटर्मिनेंट ट्वेंटी सेवन आ गया, राइट। अब हमारे पास क्या चाहिए, हम जानते हैं कि जो भी हमारे पास, देखो इसकी इक्वेशन क्या आएगी, इसमें आपको बताता है कि ये हमारे पास अगर दे रखा है कॉनिक की इक्वेशन, तो इसके असिम्प्टोट की इक्वेशन क्या आएगी इसमें, तो हम जानते ही आएगा माइनस का five y plus x minus six minus यहाँ पे क्या था सुन, determinant upon A B minus H square. मैंने आपको बोला था कि ये हमारे पास क्या आती है, इसकी असिम्प्टोट की इक्वेशन आती है। तो हमने डिटर्मिनेंट तो निकाल ही लिया यहाँ पे ट्वेंटी सेवन। अब हम A B minus H square निकालेंगे, तो मैं इसको सीधा लिख रहा हूँ यहाँ पे, तो two x square minus x y माइनस वाई स्क्वायर माइनस का फाइव वाई प्लस का एक्स माइनस सिक्स माइनस इसका डिटर्मिनेंट हमारे पास ट्वेंटी सेवन आ रहा है। इसमें ए बी क्या होता है, एक्स और वाई का कॉफिशिएंट, तो इसमें माइनस टू इंटू वन, तो ये आएगा माइनस टू इंटू वन, है ना। और एच स्क्वायर, इसमें एच हमारे पास आ रहा हाफ, याद है ना, एच क्या आएगा इसमें माइनस का वन बाई टू आएगा, राइट। तो इसका स्क्वायर कर दो यहाँ पे, तो माइनस का वन बाई फोर हो जाएगा। और जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे और सिंप्लीफाई करके सॉल्व करेंगे तो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ ये आएगा हमारे पास माइनस का टू एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स वाई माइनस का वाई स्क्वायर एंड माइनस का five y plus x minus six. इसमें जब सॉल्व करेंगे तो मैं सीधा बताना चाहता हूँ ये माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा, तो प्लस का ट्वेंटी सेवन होगा एंड ये होगा हमारे पास I think two and plus one by four होगा, तो ये आएगा आठ और एक नौ और नौ, तो ये नौ है तो ऊपर ट्वेंटी सेवन और फोर और ये नाइन हो जाएगा। नाइन से इसको कैंसिल करेंगे तो थ्री, तो I think four three ज़ा ट्वेल्व, तो आई थिंक ये हमारे पास ट्वेल्व आएगा, है ना, क्योंकि फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो यहाँ पर हमारे पास क्या आएगा सुनिए प्लस का ट्वेल्व हो जाएगा और प्लस ट्वेल्व है और इसको सिंप्लीफाई करेंगे बराबर जीरो आ रहा, इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा सुन माइनस का टू एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स वाई। तो सुनिए यहाँ पे एक्चुअली यहाँ पे प्लस वाई स्क्वायर है तो ये प्लस वाई स्क्वायर कर दीजिए प्लीज़, है ना। तो ये आएगा प्लस वाई स्क्वायर माइनस का फाइव वाई प्लस का एक्स प्लस का six is equal to zero. तो यार ये हमारे पास क्या आएगी, इसकी असिम्प्टोट की इक्वेशन आएगी। तो बहुत ईजिली आप इस तरह से इसको कर सकते हैं। इसमें आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं सुनिए यहाँ पे एक और the coordinate of centre of the conic. तो अगर हमारे पास कोई भी कॉनिक की इक्वेशन दे रखी है और आपको उसको सेंटर का कोऑर्डिनेट निकालना है तो आपको कुछ नहीं करना है, इस कॉनिक को एक्स के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करके जीरो रखो, वाई के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करके जीरो रखो, एंड then उसके बाद जो हमारे पास एक्स और वाई आता है वो उसके सेंटर का कोऑर्डिनेट होता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास ये कोई इक्वेशन दे रखी है तो हम क्या करेंगे, इसको डिफरेंट इसको एफ मान लेंगे और इसको डिफरेंशिएट करेंगे with respect to x, right. तो जब इसको एक्स के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे तो सुनिए आएगा हमारे पास four x plus four y, right, and plus का फोर आ जाएगा, इज इक्वल टू जीरो आएगा। इसी टाइप से हम डिफरेंशिएट करेंगे विथ रेस्पेक्ट टू वाई, तो सुन हम जानते हैं यार ये आएगा हमारे पास four x plus eighteen y plus का two is equal to zero. इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास x की वैल्यू आएगी माइनस का nine by seven and y की वैल्यू आएगी वन बाई सेवन। तो इसमें हमारे पास जो पॉइंट आएगा वो आएगा nine by seven and one by seven. तो इसमें ये हमारे पास क्या आएगा, इसका सेंटर का कोऑर्डिनेट आ जाएगा। तो इस तरह से हम इसके सेंटर को बहुत ईजिली निकाल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं सुनिए यहाँ पे ध्यान देने की जरूरत है कि जो भी हमारे पास अभी आपने देखा है कि हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी थी और उसके सेंटर के हमने कोऑर्डिनेट निकाले। कभी कभी क्या होता है स्टूडेंट सेंटर को ओरिजिन पे शिफ्ट करना होता है, राइट। तो सेंटर को ओरिजिन पे कैसे शिफ्ट करते हैं, तो बहुत सिंपल सा इक्वेशन है। जैसे अगर हमारे पास ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखा है और इसके सेंटर को ओरिजिन पे शिफ्ट करना, तो सुन ये वाले इक्वेशन को हटा दीजिए आप, है ना, और इसकी जगह हम determinant upon A B minus H square is equal to zero रख देंगे। तो आपके पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये जो हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो जाएगी, इसके सेंटर जो होंगे वो ओरिजिन पे शिफ्ट हो जाएंगे by the transformation of this equation, right. तो इस तरह से हम इसके ओरिजिन सेंटर को ओरिजिन पे शिफ्ट कर सकते हैं। अब इसमें क्वेश्चन देखिए, the equation of conic this after transferring the centre as origin. तो आपको ये पता लगाना है कि ये हमारे पास एक कॉनिक दे रखा है और अगर इसके सेंटर को अगर हम ओरिजिन पे शिफ्ट करेंगे तो इक्वेशन क्या होगी। तो भाई साहब मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जैसे इसके ओरिजिन को शिफ्ट करेंगे तो हमारे पास जो इक्वेशन आएगी वो क्या आएगी, x square plus four x y plus y square plus determinant upon A B minus h square is equal to zero, ये होगी। समझ में आ रहा है कि नहीं यार, हम जानते हैं कि ये होगी। अब हमें क्या चाहिए, इसका डिटर्मिनेंट चाहिए, A B minus h square चाहिए, जैसे वैल्यू पुट करेंगे हमारा आंसर आ जाएगा, राइट। अब देखो करते हैं। अब इसमें आपके दिमाग में एक क्वेश्चन और होगा कि सर सेंटर ओरिजिन ही हो, इसकी क्या गारंटी है। तो यार अगर आपको देखना है कि यार इसका सेंटर क्या होगा तो इसमें आप आराम से इसको, मैंने बताया था तरीका, ये हमारे पास एफ दे रखा है, अगर आप इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यार del f by del x निकालेंगे। हम जानते हैं सेंटर कैसे निकालते हैं, सुन ये आएगा हमारे पास two x plus four y minus two is equal to zero. इसमें del f by del y निकालेंगे तो यार हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, सुन ये आएगा हमारे पास four x plus two y plus का two is equal to zero. और सुन यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक्स और वाई की वैल्यू पुट करते हैं। तो आप देखोगे सुन यहाँ पे एक्स की वैल्यू आएगी माइनस वन एंड वाई की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास वन। जैसे ये वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, मतलब ये दोनों इसको सॉल्व करने पर x की वैल्यू माइनस वन और y की वैल्यू वन आएगी, तो इसका जो सेंटर आएगा वो माइनस वन से वन आएगा। अब हम चाहते हैं कि इसका सेंटर जो है वो जीरो जीरो पे शिफ्ट हो जाए, राइट। तो उसके लिए हमारे पास ये प्रोसेस को हमें फॉलो करना पड़ता है, राइट। अब हमें क्या चाहिए सुन, इसका डिटर्मिनेंट चाहिए सबसे पहले। तो डिटर्मिनेंट कैसे निकालेंगे, तो इसकी ट्रिक बताई थी मैंने आपको यहाँ पे। तो सुन डिटर्मिनेंट निकाल के बताता हूँ मैं आपको। तो इसका इसका डिटर्मिनेंट क्या करते हैं, यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट लिखेंगे, फिर यहाँ वाई स्क्वायर और यहाँ पे कांस्टेंट, तो कांस्टेंट तो जीरो आ रहा है। अब सुनिए एक्स वाई का कोएफिशिएंट कितना आ रहा है, फोर, तो इसका आधा यहाँ पे और यहाँ पे आ जाएगा, राइट। फिर आ, मैंने बोला था कि एक्स के साथ जेड लिख लो, तो एक्स जेड मतलब वन थ्री, तो ये माइनस टू है, तो ये आएगा minus one and minus one आ जाएगा, एंड then ये आएगा हमारे पास वन एंड वन, राइट। अब हम इसका डिटरमिनेंट निकाल लेते हैं, तो इसमें माइनस वन एंड जीरो यहाँ लिख दो, वन एंड माइनस वन यहाँ लिख दो, याद है ना, इन दोनों को उठा के यहाँ लिखते हैं, फिर ये लिखेंगे, ये करेंगे एंड ये करेंगे, राइट। तो हम जानते हैं इसकी वैल्यू आएगी माइनस का टू, ये आएगा जीरो और ये आएगा माइनस का टू एंड ये ये एंड ये। तो आप देख रहे हो माइनस, ये तो हमारे पास जीरो आ जाएगा, ये आएगा हमारे पास प्लस वन और ये भी आएगा हमारे पास प्लस वन। तो आप सॉल्व करेंगे तो I think minus four minus two, तो इसमें ये आ रहा है माइनस का सिक्स, राइट। अब हम निकालेंगे ए बी, इसमें ये हमारे पास ए और बी है, तो आप देख रहे हो इस इक्वेशन में हमारे पास ए की वैल्यू कितनी आ रही है वन, बी की वैल्यू कितनी आ रही है वन और एच हमारे पास कितना आ रहा है इसमें फोर आ रहा है, आई मीन टू आ रहा है सॉरी। तो हम देखेंगे यहाँ पे हम इस वैल्यू रख देते हैं, तो इसमें हमारे पास इसकी जो इक्वेशन आएगी after the transformation of centre at origin, तो हमारे पास ये इक्वेशन आएगी ये, so four x y plus y square, इसमें इसका जो डिटर्मिनेंट आ रहा है वो हमारे पास आ रहा है माइनस का सिक्स अपॉन ए बी, इसमें ए और बी ये आ रहा है तो वन माइनस एच स्क्वायर, सुनिए आएगा माइनस का फोर is equal to zero, तो सुनिए आएगा x square plus four x y plus y square सुन minus six upon minus three, तो ये आएगा प्लस का टू। तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, इसका कॉनिक का इक्वेशन आ जाएगा और इसको बोलते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म, राइट। अगर हमें ये पता करना है कि यार ये जो हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ये किसको रिप्रेजेंट कर रही है, लाइक हाइपरबोला को रिप्रेजेंट कर रही है, parabola को रिप्रेजेंट कर रही है, एलिप्स को कर रही है, किसको कर रही है, तो सुन मैंने बताया था कि अगर हमारे पास डिटर्मिनेंट है यहाँ पे निकाल रहे हैं तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू माइनस सिक्स आ रही है which is not equal to zero, तो हंड्रेड हंड्रेड परसेंट है कि ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को तो रिप्रेजेंट नहीं कर रही है। अब हम एच स्क्वायर और ए बी देखेंगे तो हम देख रहे हैं सुन इसका एच स्क्वायर की जो वैल्यू आ रही है, एच हमारे पास टू है तो एच स्क्वायर फोर आ रहा है। अगर ए बी की बात करें तो यार ए बी हमारे पास बना रहा तो आप देख रहे हो सुन h square is greater than a b आ रहा है यहाँ पे, तो यार ये हमारे पास हाइपरबोला को क्या करती है, रिप्रेजेंट करती है। तो इस तरह से हम बहुत इजीली यहाँ पे समझ सकते हैं। अब बात करते हैं सुनिए बोल रहा है कि नेचर ऑफ द कॉनिक क्या होगा। तो Nature Of Conic मतलब आपको ये पता लगाने कि यार किसको रिप्रेजेंट कर रही है। तो आपको यहाँ पे क्या चाहिए सुन, आपको चाहिए एक तो डिटर्मिनेंट, यहाँ पे अगर हमें इसका डिटर्मिनेंट पता पड़ जाए तो काम हो जाएगा, और एक चाहिए एच स्क्वायर और ए बी, राइट। तो पहले इसका डिटर्मिनेंट निकाल लेते हैं। तो सुन हम जानते हैं एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट ये आ रहा है, वाई स्क्वायर कोफिशिएंट ये आ रहा है, ये तो है ही नहीं, है ना, एक्स वाई, तो सुन ये टू और ये टू हो जाएगा। सुन यहाँ पे जेड ले लो तो एक्स जेड, तो मतलब ये आ जाएगा हमारे पास टू एंड टू हो जाएगा और ये आएगा माइनस का थ्री एंड माइनस का थ्री, राइट। इसका डिटरमिनेंट निकालो तो ये आएगा हमारे पास टू जीरो, ये आएगा वन एंड टू, राइट। फिर हम लिखते हैं ऐसे ऐसे ऐसे, तो ये आएगा आई थिंक चार माइनस का बारह, ये आएगा प्लस का जीरो और ये आएगा आई थिंक ये भी माइनस का बारह, राइट, माइनस इसमें ये लेंगे जीरो आठ और जीरो प्लस आठ प्लस नाइन, क्लियर है। तो आप देख रहे हो बारह दूना चौबीस, माइनस का चौबीस और आठ और आठ सोलह और एक सत्रह, माइनस का सत्रह। जब इसको सॉल्व करेंगे तो इसमें यहाँ पे हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी माइनस का 41, आप देख रहे हो which is not equal to zero, right. इसका मतलब ये हमारे पास पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट नहीं करता है। अब हम बात करेंगे सुन यहाँ पे एच की वैल्यू, तो एच की वैल्यू हमारे पास टू आ रही है, इसमें ए की वैल्यू वन और बी की वैल्यू हमारे पास टू आ रही है। हम देखते हैं यहाँ पे एच स्क्वायर हमारे पास फोर आ रहा है एंड ए बी हमारे पास टू आ रहा है, तो आप देख रहे हो सुन h square is greater than a b आ रहा, मतलब ये हमारे पास हाइपरबोला को रिप्रेजेंट करेगा। तो इस तरह से हम नेचर को बहुत इजीली डिस्कस कर सकते हैं। इसमें नेक्स्ट देखिए आपसे पूछा जा रहा है कि कोऑर्डिनेट ऑफ सेंटर क्या होगा। तो यार सेंटर का कोऑर्डिनेट अगर आपको निकालना है तो मैंने आपको बताया था क्या करेंगे, इसको del f by del x निकालेंगे, इसको पूरे को एक्स मान लेंगे, राइट, और इसको एक्स के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे तो ये आएगा ट्वेंटी सिक्स एक्स माइनस का एटीन वाई एंड प्लस का two is equal to zero हो जाएगा। इसी टाइप से हम del f by del y निकालेंगे तो इसमें आएगा माइनस का एटीन एक्स प्लस का ये आएगा I think thirty five seventy and seventy four, I think seventy four y आएगा एंड प्लस का 14 इज इक्वल टू जीरो होगा। सुन इन दोनों इक्वेशन हम सॉल्व करेंगे तो यार यहाँ से हमारे पास x और y की वैल्यू जो आएगी वो, तो सुन यहाँ पे हमारे पास जो x की वैल्यू होगी वो क्या होगी, सुन माइनस का वन बाय फोर और ये भी माइनस का वन बाय फोर हो जाएगा, तो हमारे पास जो सेंटर आ जाएगा वो माइनस का वन बाय फोर माइनस का वन बाय फोर होगा, राइट। तो इस तरह से यहाँ पे इसका सेंटर निकाल सकते हैं। अब इसको अगर सेंटर को शिफ्ट करना है तो आप आराम से कर सकते हैं। देखो कैसे करेंगे इसके सेंटर को शिफ्ट, तो ये आएगा thirteen x square minus eighteen x y plus thirty seven y square, right, plus यहाँ पे determinant upon a b minus h square आ जाएगा इज इक्वल टू जीरो। इसका डिटर्मिनेंट निकालो, ए बी एच की वैल्यू रखो तो इसका सेंटर ओरिजिन पे क्या हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा। तो इस तरह से हम बहुत इजीली इसको कर सकते हैं। इसमें अगर आपको कभी कभी इसके असेम्प्टोट पूछ ली जाएगी, इसके असेम्प्टोट कैसे हुए, तो मैं आपको फिर से बताना चाहता हूँ कि इसके असेम्प्टोट बहुत इजीली निकाल सकते हो। कैसे निकालेंगे, जैसे आपको निकालना है तो thirteen x square minus eighteen x y plus thirty seven y square plus two x plus fourteen y minus का टू, ये एज it is आएगा, माइनस यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा determinant upon A B minus h square is equal to zero. ये निकाल दो तो इसका असिम्प्टोट भी इजीली निकाल सकते हैं आप, राइट। तो इस तरह से हम इसको यहाँ पे सॉल्व करते हैं। सो सुन, मैं आपके सामने क्वेश्चन दे रहा हूँ और ये क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि ये जो हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ये किसको रिप्रेजेंट कर रही है, लाइक इलिप्स को, हाइपरबोला, parabola या नन ऑफ दिस। तो इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको कितने सेकंड्स लगे ये भी मुझे आपको बताना है। सुन, लास्ट में मेरी 2D की प्लेलिस्ट और ये जो conic section है इसकी प्लेलिस्ट मैंने अलग से बनाई, तो वो यहाँ जाके देख सकते हैं। मेरा जो नया चैनल है जिसमें CSIR NET, IIT JAM GATE exam के लिए काफी अच्छा कंटेंट अपलोड कर रहा हूँ, वो आप यहाँ जाके देख सकते हैं। और यहाँ जाके मेरे को इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। धन्यवाद।